क्विस्टिन नमबर 55 है इसका हमने इंटिग्रेशन सॉल करना है यह उपर डी एक्स कॉस एक्स माइनस वन क्यूंकि हम इसको सॉल नहीं कर सकते और नहीं यह किसी फार्मूले से इसका कोई फार्मूला बन रहा है तो हम बायर रैशनलाइजेशन के जरीए पहले इसको मतलब इ नीचे मल्टिप्लाइज और डिवाइड करवाएंगे इसको इसके साथ बायर रैशनलाइजेशन में भी तो ऐसे ही होता है कि जो नीचे फंक्शन दिया होता है उसका साइन चेंज करके उपर और नीचे मल्टिप्लाइज और डिवाइड करवा देते हैं तो हमने भी ऐसे ह यहां कोज एक्स प्लस वन को जब इससे मल्टिपिला करवाया वन से तो क् juste क्लस भन और इसको जब इससे मतरब यह वाला फार्मूला वerson यह सब्सक्राइब अ-बी यह प्लसी तो अ-बद्श भी यह प्लस बी का मत्रभ बनना है तो कोज केर माइनस वन वन का भी स्केर आना था पर वन का स्केर तो नहीं होता है इसलिए कोज एक्स प्लस वन यहां पे लिखा कोज एक्स प्लस वन और कोज केर एक्स माइनस वन किसके इकुल होता है माइनस के साइन एक्स के एक्वल होता है कोज स्केयर एक्स माइनस वन एक्वल होता है माइनस के साइन स्केयर एक्स के यहां पर लिखा मैंने और इसका जब इंटीगरेशन सौल किया तो कोज एक्स यह इसका integration cos x over sin x plus का मतलब इसे हम अगर अलाइदा अलाइदा लिखें तो cos x over 1 sin जिस तरह यह देखें cos x over sin x minus भी साथ है sin square x तो एक cos के नीचे जब sin आएगा तो वो cortex होगा और एक cos एक sin वैसे होगा तो sin का inverse क्या होता है cosecant x तो यह इसलिए है minus तो वैसे sin वाला minus साथ है cortex cosecant x और इसके नीचे जब sin आया तो cosecant square x मतलब 1 over sin square x जब आता है 1 over sin square x equal होता है मतलब जब sin उपर गया तो cosecant बना दिया उसने तो 1 over sin square x minus का cosecant square x इसका जब integration solve किया तो यह इसका अंस है cosecant cosecant x plus cortex इसका integration अलाइदा solve किया और इसका अलाइदा तो इसका integration solve करने से cosecant x plus cortex जवाब आये शब डे praभाण